धैर्य रखिए, नियमित रूप से प्रयासरत रहिए, सफलता मंजिल आपको अवश्य मिलेगी। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का। हिंदी ग्रेड सेकंड है तो जो स्नातक स्तर वाला पाठ्यक्रम है उसके अंदर अपनी जो कबीर ग्रंथावली चल रही है वहाँ से जो साखियाँ अंग और पद देख रहे हैं उनमें जो पांचवा अंग है परचा को अंग, उसकी साखियाँ अभी चल रही है। आप सभी से अनुरोध, वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया करें आप, और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लेना। टेलीग्राम चैनल जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लें। Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पर 5000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, 5200 से अधिक लोग जुड़े हुए हैं, तो उसको ज्वाइन करें। वहाँ पर मैं सवाल वगैरह डालता रहता हूँ साहब। देखिए आज की जो पहली साखी है कक्षा के अंदर कि पंजर प्रेम प्रकाशिया अंतरी भया उजास और मुख कस्तूरी मुँह मुही बाणी फूटी बास। कि पंजर प्रेम प्रकाशिया अंतरी भया उजास और मुख कस्तूरी मुँह मुही बाणी फूटी बास। अंतर यानी हृदय में, भीतर यानी उजास हो गया साहब, पर मुख यानी मुख में महुमई यानी सुगंध करने वाली, महुमई यानी क्या हो जाएगा यहाँ पर सुगंध करने वाली। तो कबीर साहब कहते हैं कि प्रभु के, प्रभु से जब मिलन हुआ तो प्रभु से मिलते ही तन मन की जो तन मन में क्या ज्योति जगमगा उठी है। पंजर प्रेम प्रकाश या हृदय के अंदर, तन के अंदर क्या है, प्रेम का प्रकाश हो गया और अंतर ही भया हो जा, हृदय में बिल्कुल ज्योति है जो जगमगा उठी है प्रभु मिलन से। और इस तरीके से हो गया अब अंतर्मन। मुख कस्तूरी मोह मोही बाणी फूटी बास। अंतर्मन तक जो ज्योति का प्रकाश गया है, छा गया है, तो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मुख में कस्तूरी बस गई है। मुख कस्तूरी मुँह मोही, मुख में कस्तूरी बस गई है और वो कस्तूरी क्या है, सुगंधित हो रही है। जो प्रेम, वही <coughs> वही प्रेम कस्तूरी का का जो पराग है वो फैल रहा है। और वाणी फूटी बास, और वाणी के अंदर वही कस्तूरी का जो पराग है वो फैल रहा है, यानी कि सबको है जो मुग्ध कर रही है। कब? प्रभु के मिलन से। अगली साखी देखिए कि मन लागा उन मन सो गगन पहुंचा जाई और देखा चंद बिहुणा चांदिना तहां अलख निरंजन राई। क्या कहते हैं कबीर साहब कि मन लागा उन मन सो गगन पहुंचा जाई और देखा चंद बिहुणा चांदिनो तहां अलख निरंजन राई। गगन यानी वैसे तो सहस्त्रसार के लिए आया, यहाँ पर शून्य के लिए आया है। और चांदना यानी चांदनी प्रकाश, अलख, अलख यानी अलक्ष्य जो दिखाई न दे, अलख जो आया यहाँ पर अलख निरंजन, तो अलख यानी जो अलक्ष्य है जो दिखाई न दे, निरंजन कालिमा रहित, अव्यक्त। कबीर साहब कहते हैं कि मेरे मन, मेरा जो मन है वो उन्मनी अवस्था में पहुंच गया। मन लागा उन्मन सु, मेरा मन उन्मनी अवस्था में पहुंच गया, अर्थात एक निर्विकल्प समाधि या यूं कहें कि शून्य अवस्था रूपी गगन में पहुंच गया। गगन पहुंचा जाए, <coughs> कौन से गगन पहुंच गया? सहस्त्रसार में पहुंच गया, या यूं कहेंगे शून्य शिखर में है जो मेरा मन पहुंच गया, बिल्कुल शांत हो गया है। और देखा चंद बिहुणा चांदना तहां अलख निरंजन राही। और परमात्मा में मिल गया, शून्य में, शून्य अवस्था में पहुंचकर परमात्मा में मिल गया, तो वहां मैंने एक विचित्र प्रकाश का अनुभव किया। देखा चंद बिहुणा चांदना, वहां पर मैंने क्या देखा? एक विचित्र प्रकार, विचित्र प्रकार का प्रकाश है जो उसका अनुभव किया, जो कि चंद बिहुणा चांदना, जो कि बिना चंद्रमा के चांदनी जैसा शीतल है। देखा चंद बिहुणा, चांद, चांदनी के बिना ही, चांद के बिना ही चांदना, कि बिना चंद्रमा के ही चांदनी जैसा वो क्या है, शीतल है, स्निग्ध है, चमक है उसमें। और तहां अलख निरंजन राही, और मैंने वही उस निर्गुण निराकार सत्ता का क्या कर लिया, वहीं पर तहां, वहीं पर अलग जो अलक्ष्य है, निराकार है, उसका साक्षात्कार कर लिया है। निरंजन राही, जो कि स्थल जो इंद्रियां हैं इनकी पहुंच से परे है, जो अलक्ष्य है, जो यहाँ की इंद्रियां हैं, जो स्थलवासी जो इंद्रियां वो प्राप्त नहीं कर सकती, उसका है जो मैंने साक्षात्कार कर लिया है। अगली साखी देखिए, अगली साखी है साहब की मन लागा उन्मन सो, और उन्मन मन ही बिलग, और लूण विलगा पानिया पानी लूणा बिलगा। उन्मन यानी प्रभु का मन, मन लागा उन्मन सो, उन यानी प्रभु के मन से, प्रभु के मन से लग गया। उन मन यानी उनके मन से, यानी प्रभु के मन से, बिलग यानी <coughs> भली प्रकार लग गया है। लूण यानी नमक होता है। तो कबीर साहब क्या कहते हैं कि मन लागा उन मन सो उन मन मन ही बिलग, कि मेरा जो संकल्प है वो जो मेरे, मेरे हृदय के अंदर संकल्प विकल्प वाली जो स्थिति ना वो सब छूट गई, और मेरा जो मन है वो भगवान से है जो लग गया है। संकल्प विकल्प वाली जो स्थिति थी मेरी कि ये करेंगे वो करें, कहाँ जाएं, प्रभु भक्ति करें नहीं करें, तो मन लागा उन्मन सो उन्मन मन ही बिलग, तो वो स्थिति मेरी समाप्त हो गई है। कब? जब भगवान में मेरा मन है जो लग गया, लीन हो गया। और किस प्रकार हो गई वो स्थिति कि लूण विलगा पानिया पानी लूणा बिलगा। वो स्थिति ऐसे हो गई है <coughs> जैसे नमक और जल मिलकर एक हो जाते हैं, जब मिलने के बाद दोनों को अलग नहीं किया जा सकता। लूण बिलगा पानिया पानी लूणा बिलगा, दोनों अलग नहीं किया जाता, एकाकार जैसे हो जाते हैं, वैसी मेरी स्थिति हो गई है उस उन प्रभु से मन लगने के बाद में, अब अलग नहीं हो सकता। अगली साखी है, पानी ही ते हिम भया, हिम हिम हुए गया बिलाय, और जो कुछ था सोई भया, अब कुछ कहा न जाए। ये तो आपने कई बार आ, सुना है पहले से ही। क्या पानी, एक तो अर्थ हो जाएगा पानी, पानी का एक अर्थ क्या हो जाएगा? पानी हो जाएगा। दूसरा क्या हो जाएगा? परम तत्व ब्रह्म हो जाएगा, ठीक है। और हिम का तो बर्फ समझते हो। कबीर साहब क्या कहते हैं कि पानी ही ते हिम भया, हिम हुए गया बिलाय, और जो कुछ था सो ही भया, अब कुछ कहा न जाए। कबीर साहब कहते हैं कि आत्मा और परमात्मा का जो संबंध है, जो अद्वैत संबंध स्थापित हो गया है, उसको प्रकट करते हुए कहते हैं कि जिस प्रकार पानी ही ते हिम भया, पानी से जिस प्रकार पानी से ही बर्फ बनती है, हिम भया, पानी से ही हिम यानी बर्फ बनती है, और हिम हुए गया बिलाए, और फिर पानी से बर्फ बनने के बाद में नष्ट होकर वो पुनः पानी में बदल जाती है, हिम हुए गया बिला, पानी में परिवर्तित हो जाती है। उसी प्रकार जो कुछ था सोई भया, आपको चुक कहा न जा। उसी प्रकार जीवात्मा ब्रह्म का ही अंश है मेरा, ये तो मेरी आत्मा ये परमात्मा का अंश है, और मृत्यु प्राप्त होने के बाद में पुनः उसी परमात्मा में क्या होना है? लीन होना, लय हो जाता है। और इस प्रकार तत्व या आत्मा अंततः अपना जो वास्तविक स्वरूप है, प्रकृत स्वरूप है, उसको है जो ग्रहण कर लेता है। जो कुछ था सोई भया, जो था वही हो गया, अब कुछ कहा न जा, अब आगे और है जो कोई उसकी स्थिति का वर्णन करना है जो संभव ही नहीं है साहब। जो पहले था वही हो गया, जो कुछ था सोई भया, जो कुछ पहले था वही हो गया है। अगली साखी कि भली भई जू भली भई जू भई पड़िया। देखिए इन साखियों को आप धीरे धीरे पढ़ने का प्रयास करोगे, समझने का एक एक शब्द को, तो आसानी से समझ पाओगे। भली भई जू भई पड़िया, गई दशा सब भूली, और पाला गली पानी भया, ठूली मिलिया उसकूली। कि भली भई जू भई पड़िया, कबीर साहब कहते हैं कि अच्छा हुआ जो मुझे भविष्य का भय हुआ। भली यानी अच्छा हुआ, भई ठीक हुआ, जो जो भय यानी भय डर पड़िया पड़ गया। अच्छा हुआ जो मुझे भविष्य का क्या पड़ गया, डर है जो पड़ गया। अच्छा हुआ जो मुझे भविष्य क्या पड़ गया, डर पड़ गया। गई दशा सब भूली, और इस जन्म मृत्यु के चक्कर का जो भय था, वो जो भय है जो अच्छा हुआ मुझे पता पड़ गया, उसका भविष्य का भय है जो मुझे खबर लग गई। फलतः मेरे क्या हुआ, जो सांसारिक दशा थी, मैं गई दशा सब बोली, मेरी जो सांसारिक जितनी भी दशाएं थी उन सबको क्या है मैं भूल गया। जैसे मुझे पता लगा भविष्य के बारे में कि यमराज जो दंड देंगे भाई साहब भविष्य के अंदर, ये ऐसे अगर ठीक से काम नहीं, धंधा नहीं किया, यहाँ से प्रभु का स्मरण नहीं किया, तो जन्म मृत्यु का चक्र का जो भय था वो हुआ मुझे। और जन्म मृत्यु का चक्र का जब भय हुआ तो गई सब गई दशा सब भूली, सारी की सारी दशाएं जो है सांसारिक दशाएं <coughs> तो भूल गया। छह दशाएं बताई गई है।
और पाला गली पानी भया, पाला, पाला यानी बर्फ, पाला पड़ जाता है ना, तो बर्फ जैसी जो मेरी जड़ता थी वो गल कर क्या पानी हो गई है। तो बर्फ जैसी मेरी जड़ता यानी देहात्मक जो बुद्धि थी वो समाप्त हो गई है, यानी कि जैसे बर्फ गलकर पानी हो जाती है ना उस प्रकार। और ठूली मिलिया उस कुली, और लुढ़क कर बर्फ का गलकर पानी बनते ही लुढ़क कर किनारे के जल से जो मिल जाती है, ठूली मिलिया उस कुली, तो लुढ़क कर ठुलकर मिल जाती है उस कुली, कुली यानी किनारे, तो लुढ़क कर बर्फ से पानी बनकर लुढ़क कर किनारे के जल से जो मिल जाती है। और वैसे ही मेरी क्या जड़ता है जो समाप्त हो गई और परमात्मा मुझे मिल गया है। यानी कि परमात्मा ही क्या संपूर्ण सृष्टि का किनारा है साहब। तो ये था थी आज की क्लास में साखियाँ। अच्छी लगी, समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। पीछे क्लासेस नहीं देखी तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। सभी दोस्तों को सभी ग्रुप में शेयर करें। यहाँ पर ग्रेड फर्स्ट और सेकंड का निःशुल्क रूप से पाठ्यक्रम है जो करवाया जा रहा है आपको। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।